हेलो स्टूडेंट्स, तो माइंड मैप सीरीज को कंटिन्यू करते हैं और जो बच्चे इनऑर्गेनिक को समझने के बाद उसको तीन चार बार लिखते हैं उन्हें समझ आ रहा होगा कि इनऑर्गेनिक is more easy या much easier than physical and organic chemistry. बस इनऑर्गेनिक में क्या है, इंफॉर्मेशन है, तो आप अंडरस्टैंड करते हैं चीज़ों को और जो इंफॉर्मेशन है उन्हें फोर फाइव टाइम्स लिख के प्रैक्टिस करते हैं ताकि वो एग्जाम में इजीली याद आ सकें या you can recall. यहाँ पर बस मैं आपको यही बोलूँगा कि ये माइंड मैप सीरीज कंटिन्यू करते हुए मेरा बस एक ही पर्पस है कि आप इसे देख के अपना माइंड मैप खुद बनाएं। मतलब सेम जो मैं लिख रहा हूं वही नहीं उतारना है। आफ्टर the lecture आपको क्या करना है, खुद माइंड मैप बनाना है। जो चीज भूल गए दोबारा मेरे लेक्चर में से देखिए और उसको फिर वहां लिखिए और स्टार लगा दो। इससे आपके पास एक रिकॉल पॉइंट रहेगा कि ये चीजें मैं मिस कर गया था। फिर आफ्टर 15 मिनट्स या चाहो तुरंत दोबारा से माइंड मैप बनाइए और अब जो भूलते हो फिर उस पर स्टार या सर्कल लगा लो। फिर आप क्या करिए, तीसरी बार फिर माइंड मैप बनाइए। अब तीसरी बार जो बन रहा है उस पर दोबारा से स्टार। अब जो तीसरी बार बनाने पे आपने जो स्टार लगाया है उसको आप कर देना तुरंत क्या, फाइव स्टार। और जो उससे पहले दूसरे माइंड मैप में आपने स्टार लगाया था उसको कर देना फोर स्टार। और जो पहले माइंड मैप में आपने स्टार लगाया था वो हो जाएगा वन स्टार। अब यहाँ पे आप भूल चुके हो कि स्टार क्या चीज थी। स्टार थी जब माइंड मैप बनाते हुए जो इंपॉर्टेंट पॉइंट आप भूल गए थे। अब इसका पर्पस क्या है या इसका फायदा क्या है? इसका फायदा है लास्ट मिनट रिवीजन में। ऑब्वियसली लास्ट मिनट में जब आपको रिवीजन करना है तो आपके नोट्स पूरा रिवाइज करना बहुत हेक्टिक होगा, समझ ही नहीं आएगा कहाँ से शुरू करें कहाँ खत्म करें। इवन अगर आप माइंड मैप भी बना लो तो वो भी इतना हेक्टिक हो जाएगा कि उसमें भी ऐसा लगेगा ये भी आता है ये भी आता है। तो बेस्ट पहले से ये डिसाइड कर ली जाए कि हम ज्यादा भूलते क्या हैं। तो हमने डिसाइड कर लिया हम ज्यादा जो भूल रहे हैं वो स्टार पॉइंट्स हैं। अब आप रिवीजन में फाइव स्टार सारे माइंड मैप्स के पहले फाइव स्टार पॉइंट देख लो, फिर फोर स्टार और टाइम है तो थ्री स्टार, बाकी आपको बाय डिफॉल्ट याद ही रहते हैं। तो this is a very simple technique for your last minute revision. लेकिन इसका बेसिस है प्रिपेयर your mind map, और जरूर बनाओ माइंड मैप, क्योंकि आपके जो नोट्स हैं वो बहुत ज्यादा हैं और सभी बच्चे मेरे से इस टाइम यही कह रहे हैं सर इतने ह्यूज नंबर ऑफ पेजेस हैं, रिवाइज करने का मन ही नहीं करता। बिल्कुल जेन्युइन बात है, इसीलिए मैंने सोचा कि आपके लिए माइंड मैप सीरीज स्टार्ट की जाए।